लोगों ने पूछा पैसा कहां से आएगा। अभी अभी थोड़े दिन पहले एक और स्टेट के मुख्यमंत्री ने अपने पर्सनल यूज के लिए एक हवाई जहाज खरीदा है। उसका 191 करोड़ रुपीस का खर्चा आया। मैंने अपने लिए हवाई जहाज नहीं खरीदा, उस पैसे से मैंने आप लोगों का ट्रैवल फ्री कर दिया। सो पैसे की कमी नहीं है। अगर फिजूल खर्ची बंद कर दें और अगर करप्शन खत्म कर दें, सरकार में पैसे की कमी नहीं है, नीयत की कमी थी अभी तक। अच्छी नीयत वाली सरकार हो तो सब कुछ हो सकता है। आज हमारे देश में महिलाओं की सुरक्षा को लेके काफी ज्यादा चिंता है। मुझे लगता है आप सब लोग भी अपनी सुरक्षा को लेके, अपने घर की महिलाओं की सुरक्षा को लेके जरूर चिंतित होंगे, हैं कि नहीं है? कई लोग पूछते हैं कि क्या हम ऐसा सिस्टम हमारे देश में हो सकता है कि महिलाएं सुरक्षित हों, कैसे होगा? खूब चर्चा चल रही है इसके ऊपर कि कैसे होगा, किसे ठीक करना पड़ेगा। कोई कह रहा है फास्ट ट्रैक कोर्ट बना दो, कोई कह रहा है पुलिस को ठीक करो, कोई कह रहा है ये करो वो करो। क्या हम लोग सोच सकते हैं हमारे देश से करप्शन खत्म होगा? कई लोगों से जब मैं बात करता हूं कहते हैं जी भारत के लोगों के तो खून में करप्शन बस गया, करप्शन खत्म हो ही नहीं सकता। क्या हम सोच सकते हैं करप्शन खत्म होगा? जब हमारी पहली सरकार आई थी, उनचास दिन की सरकार, आप में से जो लोग दिल्ली में रहते हैं आपने खुद ने सुना होगा और एक्सपीरियंस किया होगा, उन उनचास दिन के अंदर करप्शन दिल्ली में कम नहीं हुआ था, करप्शन दिल्ली में खत्म हो गया था उनचास दिन के अंदर। यही कारण था कि अगली बार लोगों ने हमें सत्तर में से सड़सठ सीट दी थी। जो पहली सरकार थी उसमें हमें अट्ठाईस सीट मिली थी। दिल्ली से करप्शन खत्म हो गया था। आप लोगों की थोड़ी सी मेमोरी में याद दिलाना चाहूंगा। आपको याद होगा जैसे ही हमारी सरकार बनी उनचास दिन की, हमने कहा था कि अब अगर कोई पैसे मांगे, पूरे दिल्ली में होर्डिंग लगाए थे कि अगर कोई पैसे मांगे मना मत करना, उसकी रिकॉर्डिंग कर लेना। और हमने एक व्हाट्सएप नंबर जारी किया था कि रिकॉर्डिंग करके मेरे पास भेज देना, मैं उस अफसर को जेल में डाल दूंगा। उनचास दिन के अंदर हमने बत्तीस अफसरों को जेल भेजा था। पूरी ब्यूरोक्रेसी के अंदर हड़कंप मच गया था कि अब सिस्टम बदल गया, अब पॉलिटिक्स बदल गई है, अब ईमानदार सरकार आ गई, अब नहीं चलेगा। लोगों ने पैसे लेने बंद कर दिए थे।
चौराहों के ऊपर ट्रैफिक पुलिस ने पैसे लेने बंद कर दिए थे। आप सरकारी दफ्तरों में जाते थे, सरकारी दफ्तरों के अंदर अफसरों ने, कर्मचारियों ने पैसे लेने बंद कर दिए थे। और सबसे बड़ी बात है, लोगों के हाथ में ताकत आ गई थी। कोई कहीं जाता था, मान लीजिए राशन कार्ड बनवाने जा रहा है, लाइसेंस बनवाने जा रहा है, सामने वाला कुछ कहता है, वो कहता है फोन निकालूं, रिकॉर्डिंग करूं तेरी, केजरीवाल को भेजूं। लोगों का फोन उनकी बड़ी सबसे बड़ी ताकत बन गई थी। हमने कहा था कि अगर कोई पैसे मांगे मना मत करना, उसकी रिकॉर्डिंग कर लेना। तो अगर कोई पैसे मांगता था, लोग धमकी देते थे कि फोन निकालूं, अभी तेरी रिकॉर्डिंग करता हूं मैं। लोगों, अफसरों ने पैसे लेने। और जैसे ही हमारी उनचास दिन की सरकार गई, जैसे ही मैंने इस्तीफा दिया, मुझे ढेरों कहानियां सुनने को मिली कि जिन जिन कई जगह ऐसा है कि करप्शन बड़ी सिस्टमेटिक है, हफ्ता जाता है, महीना जाता है। फिर उन्होंने अफसरों ने बुलाया, पुलिस वाले ने बुलाया कि पिछले उनचास दिन के भी पैसे रख के जाओ, बुला अब अपने तेरे केजरीवाल को, हम देखते हैं। तो उनचास दिन में क्या हुआ? उनचास दिन में यह हुआ कि लोगों को एक कॉन्फिडेंस आया कि सरकार हमारे साथ खड़ी है, अब हम मना कर सकते हैं करप्शन, अब हम पैसे देने के लिए मना कर सकते हैं, हमारा काम नहीं रुकेगा। मैंने कहा आप रिकॉर्ड करके भेज देना उस अफसर को तो जेल भेजेंगे, आपका काम भी हम फ्री में कराएंगे। और लोगों के काम हुए, अपने आप हुए होने लग गए, मेरे को कराने की जरूरत ही नहीं पड़ी। लोगों को लगा सरकार हमारे साथ खड़ी है, हमारा मुख्यमंत्री हमारे साथ खड़ा है। ये बहुत बड़ी बात थी। अगर उनचास दिन में देश की, दिल्ली के देश की राजधानी के अंदर करप्शन खत्म हो, उसके बाद मैं जानता हूं आपका क्वेश्चन होगा उसके बाद क्या हुआ। फिर जब हमारी अगली सरकार आई, तीन महीने हमने ये किया, लेकिन फिर हमारी एंटी करप्शन ब्रांच जिसके जरिए हम करते थे वो सेंटर ने कब्जा कर ली। But I don't want to get into that, वो अलग टॉपिक है।